Welcome to my channel friends और आप देख रहे हैं मेरे सामने एक प्लेट एम्पलीफायर का बॉक्स है। इसका मॉडल नंबर है एस के टू हंड्रेड और ये SoundKing ऑडियो की तरफ से है। तो आइए इसे ओपन करते हैं। बहुत हैवी बॉक्स है ये। इस तरह का कुछ फॉर्म प्लेट इसमें दिया हुआ है, बहुत सेफ रखा हुआ है। तो इसको निकाल देता हूँ मैं। यहाँ पे कुछ इस तरीके का प्लेट एम्पलीफायर हमें मिल चुका है। काफ़ी हैवी है ये। बैक पैनल पर जैसा कि आप देख रहे हैं एक पावर इनपुट है आपका, यहाँ से पावर सप्लाई जाती है। आईसी कनेक्टर है ये और ये ऑन ऑफ स्विच है। ये लाइन लेवल का इनपुट है या होम ऑडियो में यूज़ करना चाहते हैं लेकिन आपके पास लाइन आउट नहीं है, तो आपका जो एग्जिस्टिंग एम्पलीफायर है उसके स्पीकर को भी यहाँ पर जोड़ सकते हैं, तो ये लाइन इन का काम करेगा। हाई लेवल आउटपुट में मैं आपको ये बता दूं कि जैसे आपने यहाँ से इनपुट दिया तो ये पैरेलल में लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि एम्पलीफायर का आउटपुट है, ये सिर्फ पास थ्रू कनेक्शन है। जब स्पीकर पास थ्रू आप इसमें से देंगे तो उसी में से ऑडियो सिग्नल इस subwoofer amplifier के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देख रहे हैं आप एक फेज का स्विच है। फेज आप जानते हैं subwoofer में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर कभी-कभी हमारा subwoofer आउट ऑफ फेज होता है तो प्रॉपर बेस हमको नहीं मिलती है, तो इस बटन को दबाकर आप उसका फेज चेंज कर सकते हैं, जिससे कि आपके जो एग्जिस्टिंग स्पीकर्स हैं उसके साथ इसकी मैचिंग हो जाए। और यहाँ पर फ्रिक्वेंसी है, बिकॉज ये एक वेरिएबल फ्रिक्वेंसी का subwoofer प्लेट एम्पलीफायर है तो यहाँ पर एक वेरिएबल फ्रिक्वेंसी कंट्रोल भी दिया हुआ है। यहाँ पर 50 हर्ट्ज से लेके 150 हर्ट्ज तक आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो जिस तरह का आपका मेन स्पीकर है उसी के अकॉर्डिंग आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और ये वॉल्यूम या गेन नॉब है और पूरा मेटल का बना हुआ है, काफ़ी हैवी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। इस तरह के एम्प नॉर्मली इंडिया में नहीं आते हैं, तो Doogesound या SoundKing इसको सेल कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, एक ऑप्शन हमें मिल गया है। अब हम प्लेट एम्प भी यूज़ कर सकते हैं। और हीट सिंक आप इसकी देख ही रहे हैं, जिस तरीके का 200 वाट के एम्पलीफायर में हीट सिंक चाहिए होता है उतनी बड़ी हीट सिंक उन्होंने यूज़ की है। पहले मैं आपको इसी एम्प का 100 वाट का वर्जन दिखा चुका हूँ, जो कि ये वाला है। दोनों को आप अगल-बगल में देख सकते हैं। इसकी लेंथ थोड़ी ज़्यादा है 200 वाट वाले की, बाकी पीछे के कनेक्शन एक ही तरीके के हैं ऑलमोस्ट। पार्ट्स का कंपेयर करना चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं। दोनों की ही कंस्ट्रक्शन क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, ट्रांसफार्मर काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लगा हुआ है, इंटरनल वायरिंग और इंटरनल कंपोनेंट सारे अच्छी क्वालिटी के लगे हुए हैं। अब ये बिकॉज ज़्यादा पावर का है तो इसमें ज़्यादा पावरफुल एम्पलीफायर, ज़्यादा हैवी एम्पलीफायर और कैपेसिटर भी ज़्यादा पावर के लगे हुए हैं, इसमें थोड़े कम पावर के लगे हुए हैं। बहुत अच्छा काम Doogesound ने ये किया है, टोराइडल ट्रांसफार्मर इसमें दिया है। नॉर्मली, नॉर्मली मार्केट में जो इस तरीके की चीज़ें मिलती हैं उसमें ई आई ट्रांसफार्मर का यूज़ किया जाता है। टोराइडल की क्वालिटी आप जानते हैं काफ़ी अच्छी होती है। 100 वाट वाले वर्जन में दो ट्रांजिस्टर लगे हुए थे आउटपुट पर और यहाँ पर 4 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। और यहाँ पर सिंगल बोर्ड में सारा कुछ इनपुट सेक्शन वगैरह दे दिया गया है। 100 वाट वाले में दो बोर्ड लगे हुए थे। तो आज हम फिलहाल इस बोर्ड की बात कर रहे हैं तो इसके बारे में ज़्यादा जानेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं 1943 और 5200 चार ट्रांजिस्टर यूज़ किए गए हैं। यहाँ थर्मल ट्रैकर भी यूज़ किया गया है। ये थोड़ा अच्छे से नहीं लगा है इसको हमको टच कर देना है हीट सिंक से तो अच्छा काम करेगा। और driver सर्किट भी काफ़ी अच्छा लगा हुआ है। 10,000 माइक्रोफैरेड 63 वोल्ट के कैपेसिटर लगे हुए हैं। बाकी स्पीकर प्रोटेक्शन डिले भी लगा हुआ है इसमें। ट्रांसफार्मर जो इसमें लगा हुआ है 42 वोल्ट का लगा हुआ है, यानी 42042। ट्रांसफार्मर को सेव करने के लिए एक इंटरनल फ्यूज़ भी दिया गया है और काफ़ी हैवी क्वालिटी का है। और यहाँ पर एक बहुत बड़ी कन्फ्यूज़न मैं आपको क्लियर कर देना चाहूँगा। बहुत लोग ये सोच रहे होंगे कि ये 200 वाट का है तो इससे डबल पावर का है तो डबल आवाज़ भी होगी। ऑडियो के मामले में ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि ऑडियो में जो इंक्रीमेंट होता है पावर के प्रोपोर्शनल वो लॉगरिथम होता है, यानी कि ये 100 वाट है और ये 200 वाट है, पावर तो इसमें डबल है, लेकिन ऑडियो प्रेशर लेवल में सिर्फ 3 डीबी का डिफरेंस होगा। 3 डीबी का डिफरेंस बहुत कम होता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि दोनों की पावर में क्या डिफरेंस है। तो आप बिना झिझक के कोई भी एम्प ले सकते हैं। अगर आपकी ज़रूरत 100 वाट से पूरी होती है तो इसको लीजिए, अगर आपको 200 वाट चाहिए तो इसको लीजिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि ये इससे डबल तेज़ बजेगा। लेकिन अगर आपके पास कोई एक्चुअल में ऐसा स्पीकर है जो 200 वाट आरएमएस का है, उस कंडीशन में इस एम्पलीफायर को लीजिए, अदरवाइज़ ये एम्पलीफायर भी बहुत अच्छा है। इसकी करंट ऑनलाइन प्राइस जो है 6499 है Doogesound की वेबसाइट पर। तो अगर आपको लेना है तो इसका लिंक मैंने दे दिया है नीचे, आप ले सकते हैं। और आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा कि मैंने एक सब वूफर बनाया था 100 वाट वाले प्लेट एम्पलीफायर को चेक करने के लिए, तो उसी के साथ आइए इसको भी टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके का काम ये करता है। यहाँ पर 25 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी मैं दे रहा हूँ, जिससे कि स्पीकर आप देख सकें किस तरीके से काम करता है। ये इंक्रीज़ करता हूँ, देखिए किस तरीके से ये 100 वाट का स्पीकर है और किस तरीके से वाइब्रेट कर रहा है। और अभी मैं कुछ म्यूज़िक चला के सुनाता हूँ आपको। तो ये 4th order का वूफर मैंने लगा दिया है इसमें, ये बेस ओपन कर दिया मैंने। तो फ्रेंड्स, मुझे तो इसकी ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी, काफ़ी दमदार है ये एम्पलीफायर।
और 100 वाट का woofer मेरे enclosure में लगा हुआ था 4th order में और काफ़ी अच्छे तरीके से काम उसके साथ कर रहा था। और मेरा अपना अंदाज़ा है कि डेढ़ सौ, दो सौ वाट तक के सब वूफर वूफर के साथ ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप भी अगर D I Y active subwoofer बनाना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा प्लेट एम्पलीफायर है, आप इसे खरीद सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए okay, tata and bye bye friends.